तो ये है realme watch 2 and मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ अराउंड एक महीने से। आज की ये पर्टिकुलर वीडियो होने वाली है इसका एक कंप्लीट डिटेल यूजेज रिव्यू काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग टर्म यूजेज के बाद। तो आप सबको काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें बताऊंगा अपने एक्सपीरियंसेस से जो कि शायद आपको इस वाले वॉच के बारे में ना पता हो। तो वीडियो को पूरा देखना विदाउट स्किपिंग एंड जैसा कि मैं हमेशा कहता हूँ कि मज़ा आएगा, देखते रहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं about its build quality and durability. तो जो कंप्लीट ग्लास आप ये देख रहे हो ये पूरा का पूरा 2.5D है एंड यहाँ पर आपको कर्व भी देखने मिल जाता है जो कि इसको काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लुकिंग बनाता है। वहीं पर इसका जो डिस्प्ले पोर्शन है वो भी काफ़ी ज़्यादा ब्लैक आपको देखने मिलता है, जिससे कि आपको कभी भी ऐसा नहीं लगेगा कि यार ये वाला जो पार्ट है ना ये डिस्प्ले नहीं है, जबकि ये एक्चुअल में डिस्प्ले नहीं है। ओवरऑल साइड एजेस की बात करूँ तो काफ़ी अच्छे मटेरियल से बना हुआ है कि इसमें ग्लॉस भी है, उसके बाद भी इसमें फिंगरप्रिंट्स एंड स्मजेस नहीं आते हैं, तो ये चीज़ भी बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाती है। वहीं पर पीछे की बात करूँ तो पीछे का पूरा पोर्शन यहाँ पर प्लास्टिक आपको देखने मिल जाता है एंड सेंसर्स भी यहाँ पर काफ़ी अच्छी जगह से लोकेटेड है। ओवरऑल स्ट्रैप की बात करते हैं तो पूरा का पूरा स्ट्रैप काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है एंड पूरा का पूरा डिज़ाइन अगर मैं स्ट्रैप का बोलूँ तो वो आपको वॉच एस प्रो जैसा देखने मिलता है, जबकि वो जो वॉच एस प्रो है ना भाई वो दस बारह हज़ार की वॉच है एंड ये जो वॉच है ना ये बहुत ज़्यादा कम की है एंड उसके बाद भी आपको ये जो स्ट्रैप की क्वालिटी है ना ये काफ़ी अच्छी देखने मिल जाती है। वहीं पर स्ट्रैप की पिन जो आपको देखने मिलती है ये पूरा का पूरा प्लास्टिक मटेरियल है, तो इसका मैं इतना ज़्यादा आ, मतलब काइंड ऑफ इम्प्रेस नहीं हूँ, बट हाँ स्टिल इस प्राइस पॉइंट पे आप क्या एक्सपेक्ट करोगे इस वाली स्मार्ट वॉच से। तो ये सारी आ, मामला जो है बिल्ड को काफ़ी अच्छा बनाते हैं एंड ये एक बहुत ज़्यादा ओवरऑल अच्छी बिल्ड देखने निकल कर सामने आ जाती है। इसी सेम प्राइस पॉइंट पे आपको काफ़ी सारी स्मार्ट वॉचेस देखने मिलेंगे, but still this watch is one of the best under all of them. जो दूसरा बेसिस ऑफ कंसिडरेशन निकल कर आता है वो है इसका डिस्प्ले। अब जो डिस्प्ले आपको देखने मिलता है ये 2.5D है, 1 पॉइंट समथिंग सेंटीमीटर का ये पूरा डिस्प्ले आपको देखने मिल जाता है। डिस्प्ले की पैनल की एक बहुत अच्छी बात है कि इसके जो कलर्स है ना भाई बहुत ज़्यादा सैचुरेटेड है, मतलब आप अगर एक बार इसको ध्यान से देखोगे तो आप खुद अंदाज़ा लगा लोगे कि इसके कलर्स जो है ना वो कितने ज़्यादा बढ़िया सैचुरेटेड है एंड वेल बैलेंस्ड आपको देखने मिल जाते हैं एंड जिस कारण से मुझे ये वाली वॉच काफ़ी पसंद आई। सेकेंड चीज़ यहाँ पर जो इसका ब्लैकनेस है वो काफ़ी अच्छा है, मतलब फील कराता है कि एक प्रीमियम वॉच है एंड फील कराता है कि एक अच्छी क्वालिटी की वॉच है। वहीं पर इसके डिस्प्ले की एक बहुत अच्छी चीज़ है वो है इसका रिस्पॉन्स रेट। ये जो है कम्प्लीटली रिस्पॉन्सिव है एंड काफ़ी तेज़ जो है फंक्शनैलिटी करती है एंड जिस कारण से ये मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आई थी। मतलब लिटरली मैंने अभी तक इतना ज़्यादा फुली फंक्शनल इतने कम प्राइस पर किसी भी वॉच को नहीं देखा है। ओवरऑल इसके वॉलपेपर्स एंड ये सारी जो टर्मोलॉजी है एंड ऑप्टिमाइजेशन है वो इस वाले डिस्प्ले को और ज़्यादा बेटर बनाते हैं। बाकी in terms of display quality I definitely try this out and मैं आप लोगों को बोल सकता हूँ अपने तरफ से कि जितना मैंने आज तक इस वाले प्राइस के स्मार्ट वॉचेस को यूज़ किया है, मेरे पास काफ़ी सारी स्मार्ट वॉचेस आ चुकी हैं एंड जिसमें कि अमेज फिट भी शामिल है। तो इतने ज़्यादा अच्छी अच्छी स्मार्ट वॉचेस के साथ इसको कंपेयर करने के बाद भी इसका डिस्प्ले मुझे बहुत ज़्यादा परफेक्ट लगा। ये खाली एक स्मार्ट वॉच नहीं है, इसमें आपको काफ़ी सारे सेंसर्स देखने मिल जाते हैं जिससे ये बहुत सारी अलग अलग तरह की चीज़ों को ट्रैक करता है। इसमें आपको हार्ट रेट ट्रैकिंग देखने मिल जाती है, आपको इसमें मॉनिटरिंग देखने मिल जाती है हार्ट की, एंड साथ साथ स्ट्रैप ट्रैकिंग भी आपको इसमें देखने मिल जाती है। वहीं पर पल्स ट्रैकिंग भी अवेलेबल है। और साथ साथ में इतना ही नहीं भाई, बहुत सारे ऐसे सेंसर्स हैं जो कि इसको रेस टू वेक कराने में या काइंड ऑफ एक कह सकते हो आप जेस्चर्स जितने भी हो सकते हैं वो परफॉर्म करने के लिए हेल्प करते हैं। तो ये सारे सेंसर्स की अगर एक ओवरऑल रिव्यू की बात करें तो मैंने यार इसको यूज़ किया है अराउंड तीन से चार हफ्ते के बीच में आप मान लो। एंड इतने टाइम में मैंने आज तक में जो है जिस जो इसकी स्ट्रैप ट्रैकिंग देखी है, जो इसकी हार्ट रेट ट्रैकिंग देखी है, वो एकदम क्लोज टू एक्यूरेट ही देखी है। एंड काफ़ी सारे लोगों से मैंने रिकन्फर्म किया है, मैंने और भी ज़्यादा स्मार्ट वॉचेस में ये चीज़ महसूस करी है कि ये जो ट्रैकिंग होती है ना ऊपर नीचे हो जाती है, but still this smart watch comes up with a very good kind of gestures in tracking like motion tracking, step tracking, heart rate tracking, pulse tracking. ये सारी चीज़ें इसमें बहुत ज़्यादा परफेक्टली वर्क करती हैं एंड क्लोज टू एक्यूरेट यहाँ पर आपको चीज़ें देखने मिल जाती है। एंड इसी कारण से मैं आपको कह सकता हूँ कि ये जितने भी सेंसर्स हैं ना ये परफेक्टली काम कर रहे हैं इस वाली स्मार्ट वॉच में। अगर बात की जाए वॉच फेसेस के बारे में तो यार काफ़ी सारे वॉच फेसेस में आपको प्री इंस्टॉल देखने मिल जाते हैं एंड जिनको आप होल्ड करके यहाँ पर देख सकते हो कि काफ़ी सारे आपको यहाँ पर वॉच फेसेस प्री इंस्टॉल्ड देखने मिल जाते हैं। जितने भी ये स्मार्ट वॉचेस के जो वॉच फेसेस आपको देखने मिलते हैं, इसके अलावा भी कई सारे वॉच फेसेस आपको Realme Link ऐप के थ्रू देखने मिल जाएंगे जो कि प्री इंस्टॉल्ड हैं, वो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। एंड कई सारे जो आ, कह सकते हो डेवलपर्स बनाते हैं, जो फ्रीलांसिंग डेवलपर्स होते हैं, उनके भी कई सारे एप्लीकेशन से आप डाउनलोड कर सकते हो वॉच फेसेस एंड सारे के सारे इसमें कनेक्ट कर सकते हो, जो कि चीज़ काफ़ी बढ़िया हो जाती है। एंड इस कारण से वॉच फेसेस के मामले में तो यार मुझे वन ऑफ द बेस्ट लगा अंडर दिस प्राइस पॉइंट, क्योंकि बोट वोट की आती है, अमेज फिट आती है, उसमें आपको बिल्कुल भी एक अराउंड एक या दो तीन वॉच फेस ज़्यादा से ज़्यादा देखने मिलते हैं। But this smart watch comes up with a very very broad kind of variety and Realme Link app के थ्रू आपको काफ़ी सारे वॉच फेसेस देखने मिल जाते हैं। अब ये जो स्मार्ट वॉच है ये कनेक्ट होती है आपके स्मार्टफोन से एंड स्मार्टफोन से कनेक्ट होने के बाद ये बेसिकली काम करती है आपके स्मार्टफोन के तरह ही काइंड ऑफ। तो इससे आपको पता लगता है कि आपके स्मार्टफोन में क्या कुछ चल रहा है, म्यूजिक आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो, कॉल्स, नोटिफिकेशंस वगैरह इस पे आपको पता लग जाएंगे। तो ये सारी चीज़ें के लिए ना बहुत ज़्यादा अच्छी वाइड रेंज एंड अच्छी खासी कनेक्टिविटी चाहिए होती है। बट आपको एक चीज़ बताता हूँ कि ये जो प्राइस पॉइंट पे आती है ना, उस प्राइस पॉइंट पे आई कैन बेट यू कि इसके अलावा कोई ऐसी स्मार्ट वॉच नहीं है जिसमें आपको इतनी बड़ी रेंज देखने मिले। लिटरली मैं आपको बता रहा हूँ कि मैं घर के बाहर आ गया था, मेरा स्मार्टफोन अंदर पड़ा हुआ था एंड यहाँ पर काफ़ी अच्छी रेंज एंड काफ़ी अच्छी कनेक्टिविटी देखने मिल रही थी। वहीं पर सेकेंडली एक और बहुत अच्छी बात है इसमें कनेक्टिविटी के मामले में कि Realme Link ऐप के थ्रू ये बहुत ज़्यादा ईजिली कंट्रोलेबल है। मतलब आप अगर Realme Link ऐप के थ्रू इसको कनेक्ट करोगे, काफ़ी सारी चीज़ें जो है मोशन ट्रैकिंग, स्टेप ट्रैकिंग अगर आप नोटिस करोगे तो वो सारी चीज़ें आपको जो है Realme Link ऐप के थ्रू बहुत ज़्यादा अच्छे से बहुत ज़्यादा अच्छे से डिस्क्लोज होती है। तो यही सारी चीज़ों के लिए कनेक्टिविटी काफ़ी ज़रूरी होती है। एंड मैं इतना ही कहूँगा कि जिस प्राइस पे आती है कम्प्लीटली जस्टिफाइड है इसकी कनेक्टिविटी प्रोसीजर। एंड जितनी भी स्मार्ट वॉचेस मार्केट में अवेलेबल हैं एटलीस्ट उनके अकॉर्डिंग ये उनके बराबर निकल कर सामने आ जाती है। अगर बात की जाए अबाउट इट्स सॉफ्टवेयर पोर्शन, तो इसमें आपको रियलमी का इंस्टॉल्ड सॉफ्टवेयर देखने मिल जाता है जो कि काफ़ी ज़्यादा रिस्पॉन्सिव है। वहीं पर एक चीज़ बहुत अच्छी लगी मुझे इस वाले सॉफ्टवेयर की कि ये कम्प्लीटली ऑप्टिमाइज्ड है, मतलब इतना भी लैग आपको देखने नहीं मिलता कि आप लिटरली उससे कभी परेशान होगे। वहीं पर यहाँ पर इसी सॉफ्टवेयर में मुझे एक चीज़ की थोड़ी सी कमी लगी कि जो जेस्चर्स इन्होंने दे रखे हैं ना भाई, ये बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग है। मतलब लाइक आप यूँ करोगे मैसेज आएगा, यूँ करोगे तो आपके ऐप्स आएंगे, यूँ करोगे तो आपका ये सारे ट्रैकिंग वाले मॉनिटर्स खुल जाएंगे, एंड बैक करने के लिए सिंपली ये बटन ही प्रेस करना पड़ेगा, बटन नहीं प्रेस करोगे तो बैक ही नहीं होगा। तो ये चीज़ मुझे थोड़ी सी कमी लगी। यहाँ पर कुछ ऐसा ऑप्शन होना था जैसे यूँ जेस्चर कर दिया तो भाई बैक हो गया, वहाँ पर बार बार बटन दबाना I think it is harmful for the button, कि बटन कभी भी इसकी ख़राब हो जाए तो फिर भाई आप किसको ब्लेम करोगे। तो ये सारी चीज़ें मुझे थोड़ी कम लगी। बाकी इसका जो सॉफ्टवेयर पोर्शन है ना काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। बाकी जितनी भी स्मार्ट वॉचेस आज तक मैंने ट्राई करी हैं एटलीस्ट उनके लेवल का आपको यहाँ पर काम देखने मिल जाता है सॉफ्टवेयर पोर्शन में, एंड इस कारण से मैं जो है इसको पूरी तरह से रिकमेंड करता हूँ परचेस करना। अब यहाँ पर बात आती है कि आप इसको परचेस करो या फिर नहीं। तो यार इसका जो प्राइस पॉइंट है वो एक्चुअल में फोर थाउजेंड है, बट फोर थाउजेंड का ये एक्चुअल बिकता नहीं है। ये फ्लिपकार्ट अमेजोन पे आपको अराउंड thirty, thirty three hundred, thirty two hundred का देखने मिलता है। वहीं पर कई सारी वेबसाइट्स पे थ्री थाउजेंड तक का भी ये अवेलेबल है। लेकिन आप लोगों के लिए एक बहुत अच्छा ऑफर लेकर आया हूँ। डिस्क्रिप्शन में आप चेक करना है यहाँ पर क्रॉली डॉट कॉम, जहाँ से मैंने इस वाली वॉच को परचेस किया है, तो वहाँ पर आपको ये देखने मिल जाएगा ओनली ट्वेंटी एट हंड्रेड रुपीज़ में। तो ट्वेंटी एट हंड्रेड रुपीज़ में I think it is completely value for money. और इसी वॉच के लिए अगर आप तैंतीस सौ पे कर रहे हो ना तो I think you are not doing a good job. आप इसको परचेस कर सकते हो क्रॉली डॉट कॉम से, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। एंड, uh, इस वीडियो के लिए बस इतना ही। होप्स आपको सारी की सारी इन्फॉर्मेशन लग गई होगी जो भी आप सोच रहे होगे इस वाली वॉच को खरीदने से पहले, या फिर अगर आप चाहते हो कि भाई मैं इस वॉच से रिलेटेड और भी कंटेंट बनाऊँ तो let me know in the comment section कि आप आगे किस तरह के वीडियोस देखना चाहते हो इस वाली स्मार्ट वॉच के। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।